हेलो दोस्तों, Pariksha Plus में आपका स्वागत है। जैसा आप लोग जान रहे हैं कि हमारी टीम ने लोअर पीसीएस के लिए टेस्ट सीरीज लॉन्च की थी, काफ़ी सफल रहा। बच्चों ने हमें comment के माध्यम से बताया कि जो टेस्ट सीरीज था हमारी काफ़ी उनको लिए हेल्पफुल रहा। काफ़ी क्वेश्चन उसी पैटर्न पे रहे, कुछ क्वेश्चन तो हूबहू जो मैथ्स के थे आपके टेस्ट जो सीरीज दी गई थी आपको जो प्रैक्टिस सेट गया था उसी से हूबहू आ गया था। तो जिस पैटर्न पे हमने आपकी टेस्ट सीरीज बनाई थी कि हाँ रीजनिंग में जैसे मैंने बनाया था टेस्ट सीरीज की आपको ब्लड रिलेशन से एक फॉर्म कोडेड से आएगा, सफिशिएंसी के दो तीन क्वेश्चन आएंगे, हूबहू यूपी ट्रिपल एस सी ने उसी पैटर्न को फॉलो किया है। इसी तरह बच्चों की मांग देखते हुए हमने Junior Assistant की टेस्ट सीरीज लॉन्च की है, जिसका टेस्ट वन डेमो के तौर पे सबको दिया गया और टेस्ट टू भी एक्टिवेट हो चुका है। तो टेस्ट वन का जो solution है हम लोग वीडियो के माध्यम से जितने भी आपके दस टेस्ट हैं Junior Assistant के, और दस टेस्ट को हम लोग वीडियो के माध्यम से उसका solution देंगे। तो पहले टेस्ट में जो रीजनिंग का पोर्शन है मैं उसके solution को लेके आया हूं। बाकी आपको जो भी हिंदी और जीएस के जो पोर्शन है उसमें, क्योंकि इसका जो पैटर्न हटके है, इसमें मैथ्स और साइंस नहीं है, इसमें आपको रीजनिंग के तीस क्वेश्चन मिलेंगे, बाकी आपके साठ क्वेश्चन आपके हिंदी के रहेंगे और चालीस क्वेश्चन जीएस के रहेंगे। तो मैं हिंदी आपके रीजनिंग के तीस क्वेश्चन का solution है एकदम हूबहू उसी पैटर्न को देखते हुए कि जो अभी आपका लोअर का एग्जाम हुआ है उसी पे नए फेम कैसे क्वेश्चन आपके सामने रखे गए हैं उसी का हेल्प लेके ये टेस्ट सीरीज बनाई गई है, जो आपके एग्जाम जो तीन नवंबर को बोला जा रहा है होने वाला है उसमें आपका काफी हेल्प करेगा। तो चलिए पहले टेस्ट के पहले क्वेश्चन को देखते हैं। जो पहला क्वेश्चन है आपका कोडिंग डिकोडिंग से है। कोडिंग डिकोडिंग आयोग तीन या चार क्वेश्चन हमेशा रखता है और ऐसा रखता है कि आप उसमें से दो कोड तो आपके आसानी से हो जाते हैं, मगर एक दो कोडिंग ऐसी रहती है जिसमें आप बचे रह जाओगे, समझ नहीं पाओगे कि इसमें क्या चल रहा है, किस पे हमें प्रैक्टिस करनी चाहिए। तो वो मैं चीजें बता रहा हूं क्योंकि मैंने भी उसी फॉर्म में क्वेश्चन को डाला है आपके टेस्ट सीरीज में कि आपको क्या सोचना है, किस पे सोचना है, किस पे वो दो क्वेश्चन आपके फंस जा रहे हैं। तो चलिए पहला क्वेश्चन जो है वो सिंपल है एक, कि हॉन्टेड का कोड लिखा गया आपका four zero one three five nine two और एक और है रिंग्ड, इसको बोला गया, इसे कोड किया गया है seven six three eight nine two. अब इससे आपसे पूछ रहा है कि H I N G E हिंग का कोड क्या होगा। तो आप देख सकते हैं इसमें ये सिंपल होता है, इसमें कोई ज्यादा दिमाग नहीं लगाना है। जिसमें जो कोडिंग मिले, एच का कोड क्या है फोर, फोर लिख लिए, आई सिक्स, एन यहां से मिल जाएगा थ्री, जी यहाँ जी है, यहाँ पे भी जी है तो एट, और उसके बाद से आपका ई, तो ई का कोड क्या है फिर से four, H I N G, G का कोड हो गया एट, उसके बाद ई तो ये नाइन, तो four six three eight nine आपका जो ऑप्शन है डी, ये सही हो जाएगा इस क्वेश्चन में। चलिए, जिन लोगों को टेस्ट सीरीज के बारे में ना जानकारी हो, पूरी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको टेस्ट सीरीज के बारे में पूरा डिटेल, हमारी वेबसाइट जो न्यू फ्रेम हुई है उसका पूरी लिंक दिया गया है, आप वहां पे जाएंगे आपको पता चल जाएगा कि कैसे टेस्ट सीरीज को देना है, कहां से हमें परचेस करना है टेस्ट सीरीज को, ठीक है। और हमारे ग्रुप जो फेसबुक ग्रुप है और टेलीग्राम ग्रुप पे जो लोग नहीं जुड़े हैं वो जुड़ जाइए, वहां पे आपको जो भी अतिरिक्त जानकारी होती है वो आपको पता चल जाएगी कब आपका टेस्ट लाइव होगा और कब आपका टेस्ट डीएक्टिवेट होगा। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा ये है, ये भी कोडिंग डिकोडिंग से है क्योंकि कोडिंग डिकोडिंग के काफी क्वेश्चन आते हैं। सीन का कोड किया गया है टी बी, क्वेश्चन नंबर दो है T B F M F. अगला है ट्रेन का पूछ रहा है कि कोड क्या होगा, ठीक। तो आपको अब देखना है कि ये सीन को कैसे कोड किया गया। तो हम लिख लेते हैं पहले एस सी ई एन। मैंने कोडिंग डिकोडिंग में आपको बताया था, जो चैप्टर है यूट्यूब पे आपको लेक्चर पढ़ा होगा कि सबसे पहले आप नंबरिंग कर लीजिए लेटर की, लेटर की नंबरिंग याद होनी चाहिए। तो nineteen three five fourteen five. अब उसके बाद से जिससे कोड किया गया उसे नीचे लिख लीजिए T B F M F, इसका भी नंबर कर लीजिए ट्वेंटी, बी क्या हो जाएगा आपका टू सिक्स थर्टीन सिक्स, ठीक। अब इसे देखते हैं कि कैसे ये कोड किया गया। नाइनटीन से ये वन प्लस हो रहा है तो ये ट्वेंटी, तीन से ये आपका क्या हो रहा है प्लस हो रहा है, प्लस दो पांच, सॉरी ये जो हो रहा है आपका माइनस हो रहा है, तीन से दो पे आ रहा है तो माइनस हो रहा है, ई से एफ पे जा रहा है तो प्लस हो रहा है, फिर एन से एम पे आ रहा है तो माइनस एक हो रहा है, फिर ई से एफ पे जा रहा है तो प्लस वन हो रहा है। तो plus one minus one plus one minus one plus one ऐसे चल रहा है। तो ऐसे करेंगे तो टी आता है आपका ट्वेंटी पे, ये उन्नीस पे, ये एक पे, ये आपका नाइन और ये फोर्टीन। तो इसका कोड करेंगे तो इसमें क्या करेंगे, पहले प्लस वन करेंगे तो यहाँ यू आ जाएगा, आर में माइनस वन करेंगे तो यहाँ पे आ जाएगा क्यू, इसमें प्लस वन करेंगे माइनस वन प्लस वन, यहाँ बी, यहाँ पे आपका माइनस वन करेंगे तो एच, यहाँ प्लस वन करेंगे तो ओ, तो U B U Q B H O आपका जो ऑप्शन होगा ये कौन सा है, ऑप्शन ए होगा, इसका आंसर सही होगा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर थ्री, ये भी कोडिंग डिकोडिंग से है।
इसमें आपसे बोला गया है कि अमेठी, अमेठी को कोड किया जा रहा है B N G U K O से, जे ए I S को लिखा जा रहा है एल बी ओ डब्ल्यू। तो आपसे पूछ रहा है स्टेट का कोड क्या होगा। अब देखिए अलग प्रकार से कोडिंग है, इसमें जो यूज किया गया है लेटर आपका पूरा का पूरा स्टेट इसी से मिल रहा है। एस का कोड क्या मिलेगा, यहां से देखोगे तो डब्ल्यू, एस के लिए डब्ल्यू, टी के लिए, टी के लिए हम यहाँ चलते हैं एक दो तीन, तीसरे पे टी है तो यहाँ से तीसरा देख लेते हैं यू। उसके बाद ए, ए का कोड क्या होगा बी, यहाँ देखो ए यहाँ है तो ए का कोड बी हो जाएगा। फिर टी, टी का फिर कोड क्या होगा यू, और ई का कोड क्या हो जाएगा, फोर्थ है लास्ट से, तो एक दो तीन चार जी। तो ये आपका आंसर हो जाएगा, जो ऑप्शन क्या है आपका ऑप्शन बी है, तो इसका बी ऑप्शन करेक्ट होगा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, question number four. Question number four आपका जो है सिंप्लीफिकेशन का क्वेश्चन है। सिंपल सा nine plus three minus seventy two six divided by, यहाँ पे इंटू है सिक्स डिवाइडेड बाई थ्री। अब इसमें क्वेश्चन में बोला जा रहा है कि अगर प्लस को मल्टीप्लाई कर दिया जाए तो नाइन इंटू थ्री, और किसको बोला जा रहा है माइनस को प्लस कर दिया जाए प्लस सेवेंटी टू, और मल्टीप्लीकेशन को डिवाइड कर दिया जाए डिवाइडेड सिक्स, और माइनस डिवाइडेड को माइनस कर दिया जाए तो हमारा आंसर क्या होगा। तो बस आप इसे सॉल्व कर दीजिए कन्वर्ट करने के बाद, तो यहाँ से आ जाएगा नाइन इंटू थ्री और यहाँ हो जाएगा बारह माइनस थ्री सत्ताईस प्लस नौ, नौ सात सोलह, मतलब छत्तीस इसका आंसर हो जाएगा, जो ऑप्शन आपका ए है, इसका ऑप्शन ए करेक्ट होगा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। सिलॉक्स के क्वेश्चन है। सिलॉक्स के एक क्वेश्चन आपके जैसे यूपी ट्रिपल एस सी लोअर का पेपर आप सभी लोगों ने देखा होगा, एक क्वेश्चन सिलॉक्स का आया था सभी पेपरों में, एक क्वेश्चन आपका सिलॉक्स का है। इसमें बोला सभी शब्द, क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फाइव, सभी शब्द क्या है, सभी शब्द जो हैं वो अक्षर हैं। अगला बोला सभी अक्षर प्रतीक हैं, ठीक। अगला बोला कोई भी शब्द संख्या नहीं है, कोई भी शब्द संख्या नहीं है। ये आपका डायग्राम बनेगा शब्द और संख्या में नो का रिलेशन होगा। अब निष्कर्ष पूछ रहा है आपसे, सभी संख्या प्रतीक हैं, सभी संख्या, संख्या यहाँ है, प्रतीक यहाँ है, तो संख्या पूरा का पूरा प्रतीक होने के लिए बोला तो ये नहीं होगा। पहला कंक्लूजन आपका गलत है। दूसरा बोला कोई भी अक्षर संख्या नहीं है, कोई भी अक्षर संख्या नहीं है। देखो शब्द और संख्या के बीच में नो का रिलेशन है, अक्षर और संख्या हो सकता है, कोई भी अक्षर संख्या हो सकती है, तो इसलिए सेकंड वाला भी आपका गलत हो जाएगा। तो इसका आंसर हो जाएगा कोई नहीं फॉलो करता, ना फर्स्ट ना सेकंड, तो इसमें ऑप्शन डी हो जाएगा आपका आंसर। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपका फिगर से है, जिसका आंसर आपका ऑप्शन ए होगा, आसान सा फिगर है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सेवन पे पहुंचते हैं हम। सिक्सटी सेवन क्वेश्चन आपका है, निम्नलिखित प्रश्न में दिए गए विकल्प से संबंधित शब्द युग्म को चुनिए। आपको एनालॉजी से क्वेश्चन है, जैसे बोला गया है कि असभ्य और सभ्य, तो असभ्य और सभ्य, सभ्य लिखा गया है, सभ्य का आपका उल्टा क्या हो जाएगा, असभ्य हो जाएगा। तो यहाँ पे इसका जस्ट उल्टा लिखा गया है, तो ऐसे ही पेयर पूछ रहा है कि आपका दो पेयर कैसे क्या होंगे, तो आपका जो ऑप्शन सी होगा सिक्सटी सेवन का वो होगा अंधेरी, अंधेरा और रोशनी, अंधेरा और रोशनी वाला जो ऑप्शन होगा ये सही होगा, क्योंकि यहाँ रोशनी है जिसका अपोजिट यहाँ लिखा गया है अंधेरा, ऐसे सभ्य का अपोजिट असभ्य लिखा गया, तो वही यही पेयर मिलेगा आपको। तो क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सेवन का ऑप्शन जो होगा सी वो सही होगा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है आपसे जी एस से रिलेटेड पूछ दिया है सिक्सटी एट, सिक्सटी एट में है कि अंतर्राष्ट्रीय मानक संगठन जो होता है उसका जो हेडक्वार्टर कहाँ है, जिनेवा में है। तो एमनेस्टी इंटरनेशनल का कहाँ पे होगा, लंदन में होगा। तो इसका आंसर लंदन, जो ऑप्शन आपका क्या है, बी है। तो ये जी एस की भी नॉलेज आपकी होनी चाहिए। नेक्स्ट अगला है सिक्सटी नाइन, ये भी एनालॉजी से क्वेश्चन है, ये अल्फाबेटिक एनालॉजी है। इसमें दिया गया है A D N B D question mark, मतलब ए डी का जो संबंध एन से है वही संबंध आपको बी डी का बताना है कि यहाँ पे क्या होगा। तो आइए देखते हैं, ए होता है वन पे और डी होता है फोर पे, ये फोर्टीन आ गया। अब हम जानते हैं एन की प्लेस वैल्यू क्या होती है, चौदह, तो ये प्लेस वैल्यू जो इसकी आ रही है वही यहाँ लिखा गया है। तो ये बी होता है टू पे, डी होता है फोर पे, ट्वेंटी फोर। अब ट्वेंटी फोर पे अल्फाबेट्स में क्या आता है, टेस्ट देखेंगे तो वहां पे क्या आता है, एक्स आता है, तो ये आपका हो जाएगा एक्स, इसका आंसर जो ऑप्शन बी है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन सेवेंटी है, सत्तर नंबर क्वेश्चन पे ब्लड रिलेशन का क्वेश्चन है। एक क्वेश्चन ब्लड रिलेशन का आपका पेपर में भी लोअर में एक क्वेश्चन पजल फॉर्म में आया था, एक क्वेश्चन कोडेड फॉर्म में आया था और एक क्वेश्चन आपका डाटा सफिशिएंसी के फॉर्म में आया था, मतलब तीन क्वेश्चन आपसे पूछे गए थे। चलिए इस क्वेश्चन को देखते हैं। राम गरिमा का पुत्र है, राम जो है किसका, गरिमा का पुत्र है, तो यहाँ गरिमा बना लेते हैं।
दोनों लोगों का जेंडर क्लियर है। जो बदले में मिक्की के ससुर हैं। राम गरिमा का पुत्र है जो मनोज की पुत्री है। ठीक, जो मनोज की पुत्री मतलब कौन, जो किसके लिए है, गरिमा के लिए है। ये किसकी पुत्री है, मनोज की। ठीक है, मनोज की पुत्री है जो कि मिक्की के ससुर है। जो किसके ससुर है, मिक्की के ससुर है, मतलब मिक्की के ससुर है, इसका मतलब मिक्की इनसे संबंध रखेगा। ठीक, तो मिक्की के ससुर है मनोज। तो पूछ रहा है आपसे कि गरिमा का कोई भी भाई बहन नहीं है, तो मिक्की का राम से क्या संबंध है। तो मिक्की का राम से संबंध पूछ रहा है, तो मिक्की का पूछ रहा है ना कि राम का पूछ रहा है, तो मिक्की क्या होंगे, इसके पिता होंगे। तो ऑप्शन आपका कौन सा सही होगा, ऑप्शन सी सही होगा इसका। अगले क्वेश्चन पे पहुंचते हैं, question number seventy one. Question number seventy one आपका सीटिंग अरेंजमेंट से है, इससे भी क्वेश्चन आपके पूछे गए हैं एग्जाम में इसी पैटर्न पे। देखते हैं डाटा सफिशिएंसी के पैटर्न पे पूछे गए हैं इसी आपके सीटिंग अरेंजमेंट से क्वेश्चन। इकहत्तर क्वेश्चन को देखते हैं। क्वेश्चन में बोला जा रहा है कि पांच दोस्त हैं जो उत्तर की तरफ मुंह करके बैठे हुए हैं। अंकित अंजुम के ठीक दाहिने में बैठा हुआ है। चलिए बनाते जाते हैं। पांच दोस्त हैं, उत्तर की तरफ मुंह है, एक दो तीन चार पांच। बोला है कि अंकित जो है अंजुम के ठीक दाहिने तरफ बैठा हुआ है, मतलब यहाँ जो मान ले हम अंकित है और यहाँ पे कौन है, अंजुम है। तो अंकित अंजुम के ठीक दाहिने तरफ बैठा हुआ है। रहेगा अमित, अमित जो है प्रिया के बाएं हैं और इसी की लोकेशन, अमित की लोकेशन राम से बोल रहा है कि ठीक दाएं हैं। तो अब राम कहाँ होगा, राम ये जो पोर्शन है राम से ठीक क्या है, दाएं है अमित की पोर्शन। तो ये आपका अरेंजमेंट हो जाएगा। छोटा छोटा दे रहा है ये अंकित, अंकित आपका अंजुम के ठीक दाएं बैठा हुआ है, प्रिया से अमित जो है बाएं है और राम के दाहिने है। तो ये अरेंजमेंट हो जाएगा। और इस क्वेश्चन में पूछा गया है आपसे कि कौन अंतिम दाएं ओर बैठा हुआ है। दाहिने तरफ आपका राइट साइड ये है, लेफ्ट साइड ये है, तो दाएं तरफ आपके अंतिम में कौन बैठा हुआ है, प्रिया बैठी हुई। तो ऑप्शन आपका कौन सा है इसमें, सी है, ये सही होगा। अगले क्वेश्चन में बैठ जाते हैं, question number seventy two, data sufficiency से है क्वेश्चन। जिस जिस टाइप के क्वेश्चन रखा गया है आपके पेपर में उसी उसी टाइप से क्वेश्चन जो है पूछ रहा है आयोग। सेवेंटी टू में है डाटा सफिशिएंसी की क्लास में रीना का रैंक क्या है। ठीक है, अब इसमें स्टेटमेंट दिया गया, पहला स्टेटमेंट है आपको बताना है कि कौन सा स्टेटमेंट पर्याप्त है उत्तर देने के लिए। पहला है कि कक्षा में छब्बीस छात्र हैं, क्लास की जो स्ट्रेंथ है, क्लास में जो टोटल स्टूडेंट हैं छब्बीस है। अगला बोला जा रहा है सेकेंड स्टेटमेंट में कि नौ छात्र हैं जिनमें से रीना से कम स्कोर किए हैं। नौ छात्र ने री, रीना से कम स्कोर किया है, इसका मतलब कि इस स्टेटमेंट से जाएं कि नौ छात्र ने रीना से कम स्कोर किया, तो मान लो रीना यहाँ है, इससे नौ छात्र पीछे होंगे, तो नीचे से रीना का जो स्थान होगा, अगर बोले बॉटम से, तो ये टेन पोजीशन पे होगी रीना। और टोटल स्टूडेंट कितने हैं, छब्बीस हैं। तो हम ये फार्मूला जानते हैं रैंकिंग में कि टोटल क्या होता है आपका टॉप प्लस बॉटम की रैंक माइनस वन। तो रीना की बॉटम से रैंक पता है कितनी है, टेन। तो टॉप से पता करना है, उसको एक्स मान लो चाहे टॉप मान लो, प्लस माइनस वन। टोटल आपको पता है कि अगर पहले स्टेटमेंट को ले लें तो टोटल हमारे पास छब्बीस हो जाएंगे, ठीक है। तो दस माइनस एक नौ हो जाएगा, तो छब्बीस माइनस नौ यहाँ हो जाएगा टॉप। तो आपका ये आंसर कितना हो जाएगा, नौ सात सोलह, टॉप से इसकी रैंक कितनी हो जाएगी, सत्रह हो जाएगी, ठीक। तो आपका इसका आंसर क्या हो जाएगा, निकल आएगा इससे। तो इसलिए इसमें दोनों का यूज हुआ है, पहले स्टेटमेंट का और दूसरे स्टेटमेंट का। तो हम बोलेंगे दोनों कथन जो होगा वो हमारे आंसर देने के लिए जरूरी है, तो इसका ऑप्शन सी होगा, ठीक। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा क्या है, तिहत्तर। ये भी क्या है आपका डाटा सफिशिएंसी से रिलेटेड है, इसमें भी रैंकिंग से रिलेटेड क्वेश्चन दिया गया है। क्वेश्चन नंबर तिहत्तर में बोला जा रहा है कि चार दोस्त ए बी सी डी, ठीक है, हैं, उनमें से बताना है कि सबसे भारी कौन है। पहला स्टेटमेंट बोला जा रहा है आपसे कि बी ए से भारी है, बी का वजन ए से भारी है लेकिन डी से हल्का है, मगर डी से हल्का है तो इसे लिखेंगे बी तो ए से भारी है मगर डी से हल्का है तो डी बी से भारी होगा। अगले स्टेटमेंट पे जाएं तो सी बी से हल्का है। अगला बोला जो सी है वो बी से हल्का है, मतलब बी जो है सी से भी बड़ा है। कंक्लूजन निकालें दोनों का तो बी जो है ए से भी बड़ा है और बी जो है सी से भी बड़ा है, मगर ए सी में रिलेशन नहीं निकल रहा है, मगर बी से बड़ा कौन है, डी है। तो ये तो हमें पता चल गया, बड़ा मतलब इन the sense भारी के तात्पर्य में जा रहे हैं कि जो बी है सी से भी भारी है, बी ए से भी भारी है और डी जो है बी से भारी है। तो सबसे भारी ही पूछा है, इसलिए हमें दोनों की जरूरत पड़ेगी, वैसे हम एक से नहीं बता सकते।
क्योंकि यहाँ पे सी का भी आया नहीं, हो सकता था सी भी बी से भारी होता, मगर जैसे सेकंड स्टेटमेंट हम ले लेंगे तो हमें पता चल जाएगा कि सी जो भी बी से हल्का है, तो इसलिए डी ही जो होगा हमारा सबसे भारी होगा। तो दोनों स्टेटमेंट की जरूरत है आंसर देने के लिए, तो इसमें भी ऑप्शन सी आपका आंसर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन चौहत्तर पे पहुंचते हैं। चौहत्तर में डाटा सफिशिएंसी है जो थोड़ा सा अर्थमेटिक बेस है। Question number चौहत्तर, question number चौहत्तर में बोल रहा है विपिन और जावेद का वेतन के जो रेशियो है फोर is to three दिया हुआ है। विपिन और जावेद की जो इनकम का रेशियो है वो फोर is to three है। विपिन का वेतन क्या है ये आपको पता लगाना है। पहला स्टेटमेंट दिया गया है कि जावेद का वेतन, जो जावेद का वेतन है वो विपिन के वेतन का पचहत्तर परसेंट है, पचहत्तर परसेंट ऑफ विपिन इनकम। तो अगर इसे करोगे तो जावेद इक्वल टू पच्चीस या पचहत्तर, पच्चीस चौको तो three by four of Vipin. तो जावेद और विपिन का फिर से रेशियो आपका क्या आ जाएगा थ्री is to four, और वो पहले से दिया हुआ है। देखो यहाँ पे जावेद और विपिन को करोगे तो थ्री is to four आएगा। तो इससे तो हमारा कुछ नहीं मिला जो हमें चाहिए कि विपिन का वेतन। तो पहले स्टेटमेंट से तो हमें सिर्फ रेशियो मिल रहा है, ना कि वैल्यू मिल रही है, तो पहला तो किसी काम का नहीं है। दूसरे को देखते हैं। दूसरा बोल रहा है जावेद का वेतन पैंतालीस सौ है, जावेद का जो वेतन है, इनकम है, वो पैंतालीस सौ है। तो हम इसी से कंपेयर कर लेंगे। यहाँ पे देखो रेशियो दिया है आपका क्वेश्चन में, तो जावेद का रेशियो कितना है थ्री, तो थ्री रेशियो बराबर है पैंतालीस सौ के, तो एक रेशियो किसके बराबर होगा पंद्रह सौ के, ठीक। और विपिन का इनकम निकालना है तो चार रेशियो किसके बराबर होगा पंद्रह चौको साठ, छह हजार। तो आपका इसका विपिन का जो इनकम है सेकंड वाले से आ जा रहा है, तो हम सिर्फ बोलेंगे कि दूसरा जो स्टेटमेंट है वो उत्तर देने के लिए पर्याप्त है, तो इसका ऑप्शन बी सही होगा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है पचहत्तर। चलिए पचहत्तर, ये भी डाटा सफिशिएंसी से है। डाटा सफिशिएंसी के ज्यादा क्वेश्चन इसलिए दिए गए हैं क्योंकि आप देखेंगे पच्चीस क्वेश्चन में लोअर में कम से कम चार क्वेश्चन तो डाटा सफिशिएंसी थे, तो यहाँ पे नंबर ऑफ क्वेश्चन तीस हैं, तो चार से तो बढ़ाई जाएंगे, पांच या छह, किसी पेपर में तीन, किसी के पेपर में चार होंगे, वो तो डिपेंड करता है शिफ्ट पे पेपर में। चलिए अगले क्वेश्चन पचहत्तर पे बोलते हैं। इसमें बोल रहा है पिछले महीने में कंपनी ने अपने मिक्सर की लागत दस परसेंट बढ़ाने का फैसला किया है, मिक्सर की वर्तमान कीमत क्या है, आपको निकालना है। इसमें पहला दिया गया है पहला स्टेटमेंट है मिक्सर और जूसर की लागत एक साथ अट्ठाईस सौ पचास रुपया है। अट्ठाईस सौ पचास रुपये में मिक्सर भी है और जूसर भी है, प्लस दोनों की लागत एक महीने पहले की दी है अट्ठाईस सौ पचास रुपया। तो सिर्फ मिक्सर पे बढ़ाया जा रहा है, तो हम यहाँ से पता नहीं कर सकते हैं कि मिक्सर का एग्जैक्ट दाम कितना और जूसर का कितना एग्जैक्ट दाम है, तो इसलिए इस ऑप्शन से हम इस स्टेटमेंट से आंसर नहीं निकलेगा। सेकेंड स्टेटमेंट में जाते हैं तो सेकेंड स्टेटमेंट बोल रहा है कि मिक्सर पर दस परसेंट की वृद्धि की राशि रुपया बीस है, मतलब जो अगर दस परसेंट बढ़ाया जा रहा है वो बीस रुपये के बराबर है, ठीक है। तो आप यहां से पता कर सकते हो कि जो बढ़ा है वो बीस रुपया बढ़ा है। तो हमें सौ प्रतिशत निकालना होगा, क्योंकि कोई भी चीज अपने में सौ प्रतिशत होती है, तो हम हंड्रेड परसेंट निकाल लेंगे तो उसकी वैल्यू पता चल जाएगी मिक्सर की। तो सौ प्रतिशत का दाम कितना होगा, twenty upon ten into hundred, यहाँ से कैंसिल कर देंगे तो दो सौ दाम क्या होगा आपका मिक्सर का होगा। तो इस स्टेटमेंट से हमारा आंसर निकल जा रहा है, तो हमारा सेकंड जो होगा स्टेटमेंट आंसर देने के लिए पर्याप्त होगा। अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। सेवेंटी सिक्स सीरीज का क्वेश्चन है। सीरीज भी आपसे दो तीन पूछी गई थी एग्जाम में, अट्ठारह, बाईस, चौवालीस, अड़तालीस, बावन, सौ, दो सौ। अब इसमें पूछा जा रहा है कि आपका कौन सा गलत है। इस सीरीज में पूछा गया है कि कौन सा आपका जो कर्म है वो गलत है, सीरीज में फॉलो नहीं कर रहा है। तो चलिए देखते हैं इसे। आठ प्लस चार बाईस, बाईस दूनी चौवालीस, मतलब प्लस फोर आ रहा है इंटू टू हो रहा है। अगले बार में forty four plus four forty eight हो रहा है, फिर इंटू टू होना चाहिए, तो यहाँ पे होना चाहिए नाइन्टी सिक्स। अगर ये सीरीज चले plus four into two plus four into two तो ये नाइन्टी सिक्स होना चाहिए, मगर यहाँ पे फिफ्टी टू है तो ये गलत है। तो इसलिए जो आपका ऑप्शन बी होगा वह सही होगा कि फिफ्टी टू इस सीरीज को फॉलो नहीं कर रहा है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवेंटी सेवन, ये भी सीरीज से है। चलिए सेवेंटी सेवन, अब इसमें है आपसे three seven sixteen forty one ninety two one one, then next आपसे पूछ रहा है, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए कितने का डिफरेंस है, चार का डिफरेंस है। यहाँ पे देखिए सोलह में से सात, नौ का डिफरेंस है, और यहाँ पे देखिए तो पच्चीस का डिफरेंस है, छह पाँच ग्यारह, दो एक तीन एक चार। तो ऐसे देखिए ये हो गया दो का स्क्वायर, ये हो गया थ्री का स्क्वायर, ये हो गया फाइव का स्क्वायर। अगले वाले में देखते हैं इस वाले में कितने का डिफरेंस है, तो इसमें आपका उनचास का डिफरेंस मिलेगा।
सेवन का स्क्वायर मतलब प्राइम नंबर का है दो तीन पाँच सात। अगला कितने का डिफरेंस होगा, इसमें होगा आपका सात, उसके बाद सीधे ग्यारह का स्क्वायर, एक सौ इक्कीस प्लस नब्बे, एक नौ दस ग्यारह, दो सौ ग्यारह। देखो ग्यारह का हो गया स्क्वायर, यहाँ पे एक सौ इक्कीस का डिफरेंस है। अगले में क्या होगा, अगला सीरीज जो होगा तेरह होगा, क्योंकि अगला प्राइम नंबर तेरह, तेरह का स्क्वायर वन सिक्सटी नाइन। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, टू हंड्रेड इलेवन में वन सिक्सटी नाइन जोड़ दोगे तो थ्री एट्टी आ जाएगा। तो ये ऑप्शन आपका कौन सा है, ऑप्शन बी है। ऑप्शन बी इसका आंसर सही हो जाएगा। अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं, सेवेंटी एट। सेवेंटी एट क्वेश्चन आपका हूबहू लोअर के पेपर में आया था, मगर वो जो लोअर में आया था वो आपका गलत हुआ था क्वेश्चन, वो क्वेश्चन गलत था, उसमें ऑप्शन सभी सेटिस्फाई नहीं कर रहे थे। उसमें क्वेश्चन आप देखिएगा सेवेंटी एट का ऑप्शन से इसे लगाएंगे। पहला ऑप्शन आपका ये दिया गया है सेवन सी, पहला ऑप्शन है seven C three minus six D six equal to minus hundred. Option B है three C two D five B five equal to six two five. चलिए इन्हीं दोनों को मैं करता हूं, सी भी देख लीजिए, three A two B five C four eighty eight. इस क्वेश्चन को मैं बता रहा हूं, ऐसे ही लोअर में आया था, मैंने मैंने इसे ऑप्शन में चेंज किया है मैंने इस क्वेश्चन के। पहले को देख लेते हैं, ऑप्शन चेक कर, चलिए ये देखते हैं, इसे सॉल्व करते हैं। तो सेवन सी थ्री आपको पेपर में क्वेश्चन पेपर जो होगा आपको लगा दिया जाएगा, क्वेश्चन दिखेगा। क्वेश्चन आप देखेंगे कि उसमें दिया गया है एक्स ए वाई, तो उसका तात्पर्य है x square plus y square, x b y, x square minus y square. तो उसी तरह सेवन सी थ्री मतलब ये एक्स हो गया, ये वाई हो गया, तो इसको हम जब सॉल्व करेंगे तो आप लिख सकते हो कि सेवन सी का मतलब है प्लस होना, तो सेवन प्लस थ्री का होल स्क्वायर, ठीक है। उसके बाद माइनस यहाँ लगा हुआ है, इस वाले में सिक्स डी सिक्स, तो सिक्स डी मतलब एक्स माइनस वाई मतलब सिक्स माइनस सिक्स का होल स्क्वायर, तो ये तो चीज जीरो हो जाएगी और ये सेवन सात तीन दस हो जाएगा, दस का स्क्वायर माइनस जीरो का स्क्वायर, तो ये हो जाएगा सौ, ये माइनस जीरो तो ये सौ होगा। और ये बोला इक्वल टू माइनस हंड्रेड, ये माइनस हंड्रेड नहीं आ रहा है, प्लस हंड्रेड आ रहा है, इसलिए ये ऑप्शन आपका नहीं होगा, तो ये ऑप्शन आपका खत्म हो जाएगा, आंसर नहीं होगा। अगले ऑप्शन की तरफ बढ़ते हैं। इस ऑप्शन में है three C two, three C two का मतलब है कि थ्री प्लस टू का होल स्क्वायर, डी आपका यहाँ पे है, एक ऑपरेटर और लग गया है। उसके बाद अगले ब्रैकेट में ऑपरेटर को एग्जीक्यूट करेंगे तो फाइव बी फाइव मतलब बी का मतलब है फाइव का स्क्वायर माइनस फाइव का स्क्वायर, मतलब एक्स का स्क्वायर वाई का स्क्वायर, <coughs> ठीक है। तो अब इसे सॉल्व करेंगे तो थ्री टू फाइव मतलब ट्वेंटी फाइव हो जाएगा, यहाँ डी लिख दें, और ये पाँच का स्क्वायर माइनस पाँच का स्क्वायर ये जीरो देगा, ठीक। तो अब ये x हो जाएगा, अब ये y हो जाएगा इस d के ऑपरेटर के लिए। तो जब इसे सॉल्व करेंगे तो ये आपका दिया है कि पच्चीस डी जीरो, तो पच्चीस डी का मतलब हो गया x minus Y, तो पच्चीस माइनस वाई मतलब जीरो का होल स्क्वायर, तो पच्चीस का होल स्क्वायर कितना हो जाएगा, जीरो का तो कोई मतलब पच्चीस का होल स्क्वायर हो जाएगा छह सौ पच्चीस, ठीक है। तो ये आपका छह सौ पच्चीस यहाँ दिया गया है, तो ये इसके बराबर हो जाएगा। मगर जो एग्जाम में आया था वहां पे ये वैल्यू छह सौ चौबीस दिया हुआ था, ठीक है। इसलिए मैंने यहाँ पे चेंज करके इस क्वेश्चन को दिया है कि इसी बजाय आपका जो लोअर में आया था उसका भी रिवीजन हो जाए कि क्यों ये क्वेश्चन गलत था। बाकी ऐसे ही कोई भी आपका जो ऑप्शन था वो फॉलो नहीं कर रहा था, ठीक। तो इस पे आप लोगों ने क्लेम किया होगा, इस पे आपको नंबर भी मिलेगा। मैंने इसमें सिर्फ संशोधित कर दिया था, ऑप्शन बी को जो है छह सौ चौबीस के जगह छह सौ पच्चीस कर दिया, तो हम मेरे क्वेश्चन का जो Junior Assistant का है उसका आंसर ऑप्शन बी होगा। कंफ्यूज ना होइएगा कि सर ने हूबहू क्वेश्चन दे दिया है तो इसका कोई आंसर नहीं होगा, मैंने ऑप्शन में चेंज किया है, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है ब्लड रिलेशन से कोडेड फॉर्म में। जैसे मैंने बताया कि कोडेड फॉर्म का एक ब्लड रिलेशन आता है, देखिए क्वेश्चन आ गया आपके सामने, क्वेश्चन नंबर सेवेंटी नाइन। इसमें आपका पूरा इंस्ट्रक्शन दिया हुआ है, आपको पेपर में शो करेगा। ए प्लस बी का अर्थ ए बी की माता है, ए माइनस बी का अर्थ ए भाई है बी का। तो ऑप्शन से आप आराम से इस क्वेश्चन को कर सकते हैं। ऐसे क्वेश्चन हमेशा मैंने बताया भी है, ब्लड रिलेशन का जो आप चैप्टर देखेंगे हमारा यूट्यूब पे, उसमें मैंने बताया कि इस टाइप के क्वेश्चन को आप ऑप्शन से नेग्लेक्ट करिए कि पहले आप जेंडर उसका जिसके बारे में पूछा जाए उसका जेंडर निकालिए, फिर देखिए कि किसमें वो जेंडर पाया जा रहा है। जैसे हमें ऑप्शन चारों लिख दे रहा हूं, Q minus M plus M into P, option B है P plus S into N minus Q, option C है P minus M plus N into Q, option D है आपके सामने Q minus S percent P। अब आपसे क्वेश्चन पूछा गया है कि P Q का मामा है, P जो है Q का मामा है, तो यहां से पता चल गया कि P का जो जेंडर है वो प्लस होगा, ठीक। और जो आपका क्वेश्चन दिया गया कि A plus B का अर्थ है A B की माता है, A minus B का अर्थ है A भाई है बी का, ए परसेंटेज बी का मतलब ए बी का पिता है और ए इंटू बी का मतलब ए बी की बहन है। सब में ए का ही रिलेशन दिया है दूसरे वाले से, हर एक सिंबल में रिप्रेजेंट हो रहा है। तो आपको मैंने बताया है ब्लड रिलेशन के चैप्टर में कि जब भी जिससे रिलेशन पूछा जाए, जैसे यहाँ बोला गया पी क्यू का मामा है, तो ये पी लास्ट में आ गया, इसका जेंडर क्लियर नहीं हो सकता क्योंकि इसके बाद कोई सिंबल नहीं है, तो होगा तभी इसका जेंडर क्लियर हो पाएगा। इसमें एम का जेंडर होगा, एम इंटू पी, अगर इंटू का मतलब पति पत्नी होता तब जाके इसका जेंडर क्लियर होता, मगर यहाँ पति पत्नी का कोई ऐसा रिलेशन नहीं दिया है किसी सिंबल का, इसलिए ये ऑप्शन तो आपका वैसे ही खत्म हो जाएगा। पहला कुछ सोचना ही नहीं है। अब P plus S, plus का मतलब देखिए, प्लस का मतलब बोला ए बी की माता है, मतलब पहला वाला टर्म S की माता है, तो यहां पे तो माइनस साइन आ गया, तो ये भी आपका गलत हो जाएगा। आपका इसमें देखते हैं P minus M, P minus M में माइनस का मतलब बोला गया आपसे कि ए बी का भाई है, मतलब पी एम का भाई है, तो यहाँ प्लस होगा। चलिए हो सकता है ये आंसर हो। डी ऑप्शन चेक कर लेते हैं। यहाँ पे देखिए फिर से परसेंटेज के बाद साइन के बाद आपका क्या आ गया, पी आया है, तो इससे एस का जेंडर क्लियर होगा ना कि पी का, तो ये भी ऑप्शन आपका खत्म हो गया। तो आपके पास बचा क्या, ऑप्शन सी, तो आपका आंसर यही होगा, उसे सॉल्व करने की जरूरत नहीं है टाइम वेस्ट करने की। सीधे सीधे आप ऑप्शन में देखिए कि जेंडर हमें क्या पता करना है, प्लस पता करना है, तो हमें सिर्फ एक मिला, हम आंसर कर दिए। जहां आपसे दो ऑप्शन फंसते हैं वहां पे आप सॉल्व करिए, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन भी आपका जो एस अस्सी नंबर है वो डाइस से रिलेटेड है। थोड़ा सा नया क्वेश्चन यूपी ट्रिपल एस सी ने पूछा था, उसी पैटर्न में मैंने भी पूछा है, थोड़ा सा नया कर दिया। बच्चों ने कहने लगे कि नहीं सर डाइस के क्वेश्चन इस पेपर में काफी लोग बोल रहे थे कि क्वेश्चन जो है गलत है डाइस का, ऐसा नहीं होता। जो आपने डाइस का कॉन्सेप्ट पढ़ा है उस कॉन्सेप्ट पे लगाएंगे तो कभी आपका वो क्वेश्चन गलत नहीं है, क्योंकि वो क्वेश्चन हर सेट में दिया गया है। देखिए क्वेश्चन ये है, जूनियर असिस्टेंट के पेपर में अस्सी नंबर क्वेश्चन वही है, मैंने बदला है क्वेश्चन को थ्री वन फाइव, ठीक है। अगला है टू फोर सिक्स, दो डाइस दिया हुआ है और इसमें एग्जामिनर ने आपसे दे दिया कि एक पासे की दो स्थिति नीचे दर्शाई गई है, यदि संख्या छह संख्या तीन के ठीक विपरीत है, संख्या छह जो है किसके विपरीत है, तीन के विपरीत है, ठीक है, तो आपको संख्या एक के ठीक विपरीत निकालना है, इसका अपोजिट निकालना है। तो आप लोग गलती क्या किए हो कि इसको क्वेश्चन को बोला, ऐसे ही क्वेश्चन पूछा गया लोअर में, तो आप लोग बोले कि सर ये क्वेश्चन गलत है। काफी टेलीग्राम पे बच्चों ने बोला, comment करके बोला कि सर क्या ये गलत है। मैंने बोला भी था कि ये क्वेश्चन गलत नहीं है, सही है, इसीलिए हम लोगों ने जो पीडीएफ दिया उसमें ये क्वेश्चन नहीं मेंशन किया गया था।
आप लोग जो पढ़ते हो कि जो क्लॉकवाइज चलना है उसमें जो होता है किसी भी दो डाई जो आपका पासा होता है, आप देखिएगा लेक्चर मैंने जो आपको दिया है यूट्यूब पे, मैंने क्लॉकवाइज वहां बताया कि आपके जो दो पासे होते हैं जिनमें कोई भी एक सतह दोनों पे कॉमन होता है, जैसे अगर यहाँ छह है और यहाँ भी छह हो जाए तब आप क्लॉकवाइज चलोगे। ठीक, आप लोग क्या किए कि यहाँ पे छह के विपरीत तीन दे दिया तो तीन से भी क्लॉकवाइज चल दिए और छह से भी क्लॉकवाइज चल दिए। मैंने आपसे कहा था कि सिर्फ जब यहाँ छह हो यहाँ पे भी छह हो, मतलब एक ही सरफेस आपका दोनों जगह कॉमन हो तब क्लॉकवाइज चलना। यहाँ थोड़ा सा घुमाया, आप लोग घूम गए, सबने आंसर करके चले आए कि यहाँ से छह से चलो छह के विपरीत तीन है तो छह से चले छह चार दो क्लॉकवाइज, और यहाँ से तीन से चले तो तीन पांच एक, तो इस तरह से आंसर हमारा एक के विपरीत में आ जाएगा दो। मगर ये गलत है, ये तरीका आपका गलत है, क्योंकि क्लॉकवाइज जहां दो एक ही सरफेस कॉमन मिलता है वहां लगता है। अब आपको करना क्या है इस क्वेश्चन में, थोड़ा सा अपना दिमाग यूज करना है कि बोला है कि तीन के विपरीत में छह है, इसका मतलब ये जो डाइस है, ठीक है, ये डाइस है, इसके जस्ट तीन के जस्ट नीचे वाले हिस्से में जो मैं यहां लिख रहा हूं, इसके बोर्ड के जब नीचे वाला हिस्सा है उस पे छह लिखा हुआ है। ठीक है, मतलब अब ये छह यहां हो गया, एक छह यहां मिल गया, एक छह यहां मिल गया, ठीक है, ये नीचे वाले हिस्से पे छह है, तो अब आप चल सकते हो क्लॉकवाइज। इस वाले डाइस में चलोगे तो छह चार दो होगा, और जब यही सिक्स इसके नीचे है, तीन के जस्ट विपरीत में बोला गया छह है, तो इसी छह से हम फिर से क्लॉकवाइज चलेंगे तो छह एक पांच चलेंगे। ठीक है, ऐसे, क्योंकि तीन के जस्ट नीचे है इसी छह से, और यहाँ पे छह है, दो छह से है, तो इससे छह चार दो, और इस वाले जो इसके जस्ट नीचे है तीन के, उसे चलेंगे तो क्लॉकवाइज छह एक पांच, तो इससे हमारा एक के विपरीत में क्या आ जाएगा, चार आ जाएगा। देखिए आपका आंसर बदल गया है यहीं पे। ठीक, तो ये गलतियां आप लोग किए होंगे इसलिए आपका आंसर नहीं आया होगा वहां पे, तो इसका ऑप्शन जो बी होगा वो सही होगा। ठीक है, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन इक्यासी ऐसे ही क्वेश्चन आपके लोअर में भी आया था, ऐसे मैंने आपको दिया है। इस क्वेश्चन में जो आपको आप लोगों ने एग्जाम दिया होगा उसमें थोड़ा सा मिस्टेक था कि यहाँ पे एस लिख दिया गया है, वो डी होगा, E R U P S वहां पे डी होगा। और जो आपसे पूछा गया था कि यहाँ पे पूछा गया था क्वेश्चन मार्क क्या होगा, वो नहीं, वो आपका इसे जस्ट बाद ही पूछा गया है कि क्वेश्चन मार्क क्या होगा। ठीक है, उसमें थोड़ी सी गलती हो गई थी, मिसप्रिंट हो गया था, यहाँ पे चला गया था क्वेश्चन मार्क, जिसकी वजह से आप लोगों का आंसर कुछ गड़बड़ाया होगा, फिर बाद में ये सही कर दिया गया है इस क्वेश्चन को। इसका आंसर देखते हैं कैसे आएगा।
D U P E R, इसको रीअरेंज किया गया है P D R U E. अब इसमें देख लें क्या चल रहा है। देखो ये पी है बीच वाला लेटर, ये यहाँ आ गया, ये यहाँ आ गया, आर यहाँ आ गया, यू और ई ऐसे चल रहा है। बस ऐसे हमें चलाना, आर को यहाँ करना है, पी यहाँ आ जाएगा, ठीक है, ई यहाँ आ जाएगा आपका, फिर डी यहाँ और यू यहाँ। देखो R P E D U, अगले में फिर ई है तो यहाँ ई आ जाएगा, यहाँ आर हो जाएगा और यहाँ यू हो जाएगा, यहाँ पी हो जाएगा, यहाँ डी हो जाएगा। अगला ही पूछ रहा है, जस्ट इसी के बाद वाला आपसे क्वेश्चन पूछ रहा है, तो इसके यू हो, यहाँ होगा यू, ठीक। उसके बाद ये ई यहाँ आ जाएगा और आपका ई यहाँ आ गया, डी यहाँ आ जाएगा, आर यहाँ हो जाएगा और पी यहाँ हो जाएगा। तो U E D R P, देखिए ये ऑप्शन में है U E D R P, ये ऑप्शन कौन सा है आपका, ऑप्शन बी है। तो इसका ऑप्शन बी होगा करेक्ट। पहले आपको आंसर में ए दिया होगा, वो आप सही कर दिया गया है, इसका आंसर ऑप्शन बी होगा, सही होगा, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है ऑड वन आउट का बयासी, गुलाब, जैस्मीन, हिबिस्कुस, उसके बाद से है मैरीगोल्ड और कमल। तो आप इसमें से ऑड वन आउट पूछा गया है तो आप आसानी से कर लिए होंगे। इसका जो आंसर होगा कमल जो होगा वो डी होगा बयासी का, क्योंकि ये जो वाटर में होता है बाकी नहीं वाटर में होते हैं, तो ये विषम हो जाएगा। तिरासी में है आपका, इसमें भी ऑड वन आउट आपको है, काफी आसान है। बोल रहा है डेस्क, ब्लैक बोर्ड, कक्षा, बेंच और चाक। तो इसमें आपको ऑड वन बताना है, तो कक्षा होगा सी क्लास, क्योंकि क्लास की ये चीजें बाकी दी हुई है, क्लास अलग से नहीं है ये, ठीक है। तो इसमें से जो क्लास है, जो कक्षा है आपका, वो ऑड हो जाएगा। अगला एक फिगर से क्वेश्चन है जो आपको बताना है चौरासी कि एम्बेडेड फिगर, कि ऐसा फिगर किस में है। तो ऐसा फिगर आपको दिखेगा, कुछ इस टाइप का फिगर बना गया था, पैरेललोग्राम टाइप का था और नीचे यहाँ पे सर्किल लगी हुई थी। तो ऐसा फिगर आपको हूबहू आप देखेंगे कि आपके जो फिगर सी में है वो ऐसा दिख रहा है, तो इसका आंसर सी हो जाएगा चौरासी का। पचासी में भी फिगर से क्वेश्चन है, इसमें एक ट्रायंगल है ऐसे, यहाँ पे सर्किल और यहाँ ब्लैक कर दिया गया है, जस्ट उसी के एनालॉजी बेस्ड है। और इसी का जस्ट अपोजिट ऐसा है कि यहाँ पे एक सर्किल हो गया, यहाँ ब्लैक हो गया है। तो आपसे पूछ रहा है अगर ये ऐसे है, यहाँ ब्लैक है, तो इससे जस्ट बात क्या होगा, यहाँ पे क्वेश्चन मार्क लगा तो यहाँ सर्किल होगा और यहाँ पे ब्लैक होगा, तो ऑप्शन आपका कौन सा होगा, ऑप्शन बी इसका सही होगा। चलिए अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर छियासी, छियासी जो है क्वेश्चन मैं बना दे रहा हूँ, एक ट्रायंगल है, ये है। अब इसमें बोला कि ये ए है, ये डी है, ये एक्स है, ये वाई है, ये एल है, ये बी है, ये जेड है, ये डी है, ये सी है। ठीक है, आपसे पूछा जा रहा है ये है एक जो सर्कल का मतलब है ये कॉलेज के प्रोफेसर हैं। ठीक है, ये मेडिकल है, इसका मतलब रेक्टेंगल का मेडिकल, और इसका मतलब है सर्जन, सर्जरी विशेष, ठीक, ये सर्जरी से रिलेटेड है। तो ऐसा पूछ रहा है कॉलेज प्रोफेसर जो सर्जरी विशेषज्ञ भी हैं, आपसे वो पूछा जा रहा है कि ऐसे कॉलेज प्रोफेसर जो सर्जरी विशेषज्ञ भी हैं। तो अब इसमें आपको कौन सा लग रहा है, कॉलेज और सर्जरी का इंटरसेक्शन होना चाहिए, तो ये डी ही ऐसा है ऑप्शन में आपका जो पहला ऑप्शन है डी, वही जो क्या है आपका कॉलेज प्रोफेसर भी है और सर्जरी जो है ज्ञाता भी है, तो ये डी होगा इसका आंसर, तो ऑप्शन ए होगा जो होगा। अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर सत्तासी कोडिंग डिकोडिंग का क्वेश्चन है। सुरेश को कोड किया जा रहा है, इसके नीचे लिख दे रहा हूं उसका code T V T F T J. Suresh को कोड किया जा रहा है T V T F T J में, और महेश का पूछ रहा है आपसे कि महेश का कोड क्या होगा। ठीक है, आप चलो कोड करोगे, यहाँ पे नंबरिंग लिख लो उन्नीस इक्कीस अठारह पाँच उन्नीस आठ बीस बाईस बीस छः बीस दस। ठीक है, अब इसमें देखिए उन्नीस से बीस आसानी से समझ में आ गया, चलो इससे आ रहा है प्लस वन हो रहा है। यू से वी इक्कीस से बाईस, इसमें भी प्लस वन हो रहा है। अट्ठारह से बीस, देखो अट्ठारह से प्लस दो हो गया, ये क्या माजरा है। ई से फाइव से फिर प्लस वन हो गया, एस से टी उन्नीस से बीस प्लस वन हो गया, एच से जे आठ से फिर दस हो गया प्लस टू। तो ऐसा क्यों हुआ कि कहीं रैंडम प्लस टू हो गया है? रैंडम नहीं हुआ है, आपको ये सोचना है कि जैसे ही अट्ठारह आया, अट्ठारह क्या है, बाकी ये देखिए ये वैल्यू क्या ऑड है, ये ऑड है, ये इवन वैल्यू है, ये भी ऑड वैल्यू है, ये भी ऑड वैल्यू है, ये इवन वैल्यू है। तो जहां जहां इवन प्लेस वैल्यू आ रहा है वहां पे दो ऐड हो जा रहा है, जहां ऑड आ रहा है वहां प्लस वन हो रहा है। इसी कॉन्सेप्ट पे आप लोअर पे भी क्वेश्चन आया था। तो यहाँ पे क्या होता है, बच्चे फंस जाते हैं, उस समय समझ नहीं पाते हैं क्या चल रहा है क्या नहीं चल रहा है। तो ये ऐसी चीजें आपको इस पे प्रैक्टिस करना है कि इस, इस कॉन्सेप्ट पे क्वेश्चन आ रहा है।
ठीक है, तो ये आपका हो गया। आप पता चल गया कि आपको जो भी इवेंट प्लेस है उसमें प्लस टू हो रहा है और पे प्लस वन हो रहा है, तो आप आसानी से निकाल लोगे। इसका प्लेस वैल्यू लिखो तेरह एक आठ पाँच उन्नीस आठ, तेरह से ऑड है तो चौदह मतलब एन आ जाएगा, ये भी ऑड है तो ये बी हो जाएगा, आठ से ये देखो इवन है तो दो प्लस होगा तो इसमें जे हो जाएगा, ई है प्लस वन होगा, पांच के बाद छह एफ, एस के बाद टी प्लस वन होगा, फिर आठ के बाद दस हो जाएगा, तो N B J F T J आपका ऑप्शन ए जो होगा वो सही होगा। अगले में आते हैं, अगला क्वेश्चन है अठासी। चलिए अठासी में सीरीज है, ये सीरीज है two five one four six, अगला है one two six five four, अगला है six one four five six one four two five, अगला है four six five one two, अगला आपका क्वेश्चन मार्क लगा है। आपको बताना है कि ये सीरीज कैसे चल रही है। देखिए किसी सीरीज में नया टर्म नहीं आया, मतलब कुछ जुड़ा और घटा नहीं है, इसी को रीअरेंज किया गया है। तो ये कैसे किया गया, वन, ठीक, यहां से ये गया वन यहां आ गया, फिर ये टू, फिर ये सिक्स, ठीक, ये बीच वाला, लास्ट वाला, ये फिर ये, फिर ये लास्ट वाला, ऐसे ही इसमें भी देखेंगे तो क्या आ रहा है, पहले पहले बीच वाला सिक्स, फिर ये पहला वाला वन, फिर लास्ट वाला फोर, फिर ऐसे ही इसमें देखेंगे तो बीच वाला पहले फोर है, ये आएगा, फिर फर्स्ट वाला सिक्स, फिर लास्ट वाला फाइव। तो अगला आपका क्या होना चाहिए, अगला आपका होना चाहिए कि पहले बीच वाला टर्म्स इसमें से जाएगा तो फाइव, फिर पहला वाला फोर, फिर लास्ट वाला आपका क्या होगा टू, और जो बच गया सिक्स और वन, ठीक है, तो सिक्स वन, तो ये हो जाएगा five four two six one आपका आंसर होगा। जो ऑप्शन कौन सा है, ऑप्शन ए है आपका। इस तरह सीरीज को पकड़ना था। अगला question eighty nine, question number eighty nine distance direction से है। इसे बोला अर्जुन अपने घर से ऑफिस के लिए निकलता है और पांच किलोमीटर पूरब दिशा में जाकर वो अपने दाएं ओर मुड़ता है। देखिए पांच किलोमीटर अपने घर ऑफिस से निकला, पांच किलोमीटर पूरब दिशा में गया, सबको पता है नॉर्थ साउथ ईस्ट और वेस्ट, ठीक, पांच किलोमीटर पूरब दिशा में गया, उसके बाद से फिर वो किधर मुड़ा है, दाएं मुड़ता है, मतलब क्लॉकवाइज दाएं मुड़ा, तीन किलोमीटर चला, उसके बाद फिर बाएं मुड़ा, तो बाएं मुड़ा तो कितना चला, फिर तीन किलोमीटर चला, फिर वो बाएं मुड़ता है और तीन किलोमीटर चलता है, इसके बाद भी बाएं मुड़ता है और तीन किलोमीटर चलता है, तो यहाँ पे आ जाएगा। तो पूछ रहा है उसके ऑफिस से और जहाँ पहुंचा है उसका डिस्टेंस कितना होगा, तो पाँच ये तीन ये, तो टोटल होगा आठ डिस्टेंस। ऑप्शन आपका बी सही होगा। अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं, नब्बे नंबर क्वेश्चन। नब्बे नंबर क्वेश्चन आपका है, लास्ट क्वेश्चन है टेस्ट वन का, रीजनिंग का। इसमें बोला ये भी डिस्टेंस डायरेक्शन से है, ये बोला है, ये सिंपल क्वेश्चन है। मैंने डिस्टेंस डायरेक्शन का जो वीडियो डाला है बताया कि इस ऐसे क्वेश्चन में जो आपका नाइन्टी क्वेश्चन है आपको डायग्राम बनाने की जरूरत नहीं है, जैसे जैसे बोल रहा है वैसे वैसे आप लिख लो। बोला एक व्यक्ति अपने घर से उत्तर दिशा में चलता है तो नॉर्थ लिख लो, उत्तर दिशा में चल रहा है। जितनी बार मुड़े वो, जैसे बोला कुछ दूर बाद वो दाईं ओर मुड़ जाता है तो राइट हैंड में मुड़ जाता है तो आर लिख लिए। फिर वो चलना शुरू करता है, फिर अपने दाईं ओर मुड़ता है, फिर राइट मुड़ता है, फिर उसके बाद से एक लेफ्ट मुड़ता है। मतलब टोटल वो जो डिस्टेंस ट्रेवल कर रहा है इस तरह राइट मुड़ा राइट मुड़ा फिर लेफ्ट, तो राइट और लेफ्ट तो कैंसिल हो जाएगा, मैंने बताया डिस्टेंस डायरेक्शन के चैप्टर में। अब वो नॉर्थ से एक राइट मुड़ेगा, तो आप जानते हो नॉर्थ यहाँ है, साउथ यहाँ है, ईस्ट यहाँ है, वेस्ट यहाँ, तो नॉर्थ से एक राइट मुड़ेगा तो मतलब एक राइट मतलब टोटल नाइन्टी डिग्री मुड़ना है उसको, तो एक राइट मुड़ेगा तो किस डायरेक्शन में जाएगा, इस डायरेक्शन में जाएगा, पूरब में जाएगा। तो इसका आंसर आपका हो जाएगा सी। तो ये हो गया आपके टोटल जो है तीस क्वेश्चन रीजनिंग के टेस्ट वन के सॉल्यूशन। आप लोग जिन लोगों ने चैनल को subscribe नहीं किया subscribe कर लें, आपका जो टेस्ट टू है उसका भी सॉल्यूशन आपको मिल जाएगा वीडियो के फॉर्म में। धन्यवाद।